Hello guys, हम पढ़ रहे थे हमारा एनाटॉमी सब्जेक्ट और एनाटॉमी सब्जेक्ट के अंदर हमने लिम्फेटिक सिस्टम पढ़ लिया था। उसके बाद जो हम सिस्टम शुरू करने जा रहे हैं वो है स्पेशल sensory system. ठीक है, आपको पता ही होगा हमारी स्पेशल सेंसेस कितनी होती हैं, पाँच होती हैं। ठीक है, ये हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं ना हमारे sensory organs को। sensory organ मतलब जो जिनके पास कुछ रिसेप्टर्स होंगे, वो जो भी मैसेज लेंगे या जो भी फील करेंगे वो कहाँ भेज देंगे आपके ब्रेन के पास, ब्रेन फिर उसके हिसाब से रिएक्ट करेगा। तो आपके पांच स्पेशल sensory organ कौन से हैं? ईयर होता है, आई, नोज़, टंग और Skin. ठीक है, और इनका काम क्या होता है? जैसे ईयर का काम क्या होता है? हियरिंग का, सुनने का। आई साइट या फिर विजन आप बोल सकते हो, देखने का। नोज़ का काम होता है स्मेल करने का। टंग का काम होता है टेस्ट करने का। Skin का काम होता है टच करने का। ठीक है, ये आपके जितने भी sensory organ होते हैं सारे के सारे, इनके पास क्या होते हैं? स्पेशलाइज्ड सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं। इनकी सरफेस पे स्पेशल सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं। सेंसरी अगर आपने वर्ड सुना हो तो इसका मतलब क्या होता है? जो ब्रेन तक मैसेज लेके जाए, है ना। तो सेंसरी रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं जो क्या करते हैं, कलेक्ट करेंगे और ट्रांसमिट करेंगे क्या इन्फॉर्मेशन को, कहाँ पे? आपके ब्रेन के पास। ब्रेन में स्पेसिफिक एरियाज होते हैं हर चीज़ के लिए। विज़न का अलग होता है आपका, ठीक है, हियरिंग का अलग होता है, साइट का अलग, स्मेल का अलग, टेस्ट का अलग, टच का अलग। तो इसी तरीके से क्या करते हैं, आपके सेंसरी रिसेप्टर ब्रेन के पास इंफॉर्मेशन को सेंड करते हैं अलग अलग एरियाज़ के अंदर। तो स्पेशल सेंसेस में हम जो फर्स्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं या फर्स्ट sensory organ जो पढ़ने जा रहे हैं वो आपका Skin है। ठीक है, Skin पे आपका अलग से एक मतलब चैप्टर आपके एनाटॉमी बुक में आपको देखने देखने को मिलेगा, नाम होगा उसका Integumentary system या फिर Skin के नाम से ही। ठीक है, Skin क्या होती है आपको पता ही है, आपकी ये आपकी Skin है। ठीक है, Skin आपकी पूरी बॉडी पे ही प्रेजेंट होती है ना। ये जो Integumentary इसको क्यों बोला है, इंटेगुमेंट जो वर्ड है ना, इंटेगुमेंट वर्ड, इसका मतलब क्या होता है आपका, जो इंटेगुमेंट वर्ड है इसका मतलब होता है आपका आउटर लेयर। ठीक है, आउटर लेयर या फिर कवरिंग लेयर। ठीक है, तो इसी के नाम पे इसका Skin का बना हुआ, क्योंकि Skin आपकी क्या है, आउटर कवरिंग होती है ना आपकी पूरी बॉडी की। तो Integumentary system क्या करता है आपका, form the outer covering of the body. आप ये भी कह सकते हो skin cover your all body. ठीक है, आपकी पूरी बॉडी को जो कवर करती है that is skin. उसके बाद है कंपोजिशन। जो आपका ये Integumentary system है, ठीक है, इसके अंदर आपको क्या क्या चीज़ें पढ़ने को मिलती हैं वो आप पढ़ोगे। कंपोजिशन यानी सबसे पहले आप Skin के बारे में, सेकंड आप नेल्स होते हैं, आपने देखा होगा ये नेल्स हैं आपके। ठीक है, हेयर्स होते हैं आपकी Skin के ऊपर, हेयर्स होते हैं।
नेक्स्ट है स्वेट ग्लैंड्स होती हैं, सबेशियस ग्लैंड होती हैं, ठीक है। सबेशियस ग्लैंड को आप ऑयल ग्लैंड भी बोलते हो। इन सब के बारे में आपने डिटेल में पढ़ना है किसके अंदर, Integumentary system के अंदर। Integumentary वर्ड का मतलब क्या होता है आपका, आउटर लेयर, ठीक है। और Integumentary system जो आपकी पूरी बॉडी को कवर करता है वो सिस्टम। कंपोजिशन आपने पढ़ ली, skin, nail, hair, sweat gland, sebaceous gland. अब उसके बाद शुरू होता है सबसे फर्स्ट आपका Skin के साथ, Skin की इंट्रोडक्शन, ठीक है। Skin आपकी क्या होती है, सेंस organ होती है, ये हमने अभी रिसेंट देखा। Skin क्या होती है आपकी, सेंस organ. अब जितने भी सेंस organ थे उन सब में से सबसे लार्जेस्ट कौन सा ऑर्गन होता है आपका, ये होता है Skin, ठीक है। प्लस Skin आपकी लार्जेस्ट organ ऑफ बॉडी भी है, ठीक है। आपकी बॉडी में लार्जेस्ट organ भी ये है, लेकिन किसके अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू वेट, ठीक है। इसका वेट होता है अप्रोक्स फोर के जी। देखो कुछ ऑर्गन्स बताती हूँ मैं आपको, ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन तो आपका यही बनता है, ठीक है। आपसे ऑप्शन देके पूछ लिया जाता है कि सबसे लार्जेस्ट सेंस organ कौन सा है, तो आपको पता होना चाहिए Skin होता है, ठीक है। प्लस आपसे ये पूछ लिया जाए अकॉर्डिंग टू बॉडी वेट आपका मतलब लार्जेस्ट organ कौन सा होता है बॉडी का, तो उसका आंसर भी आएगा आपका Skin आएगा। देखो ये कुछ चीज़ें मैंने लिखी हुई हैं। अकॉर्डिंग टू वेट आपका सबसे लार्जेस्ट organ होता है Skin, क्योंकि उसका वेट होता है फोर के जी। नेक्स्ट आपका लीवर, ठीक है, इसका वेट होता है वन पॉइंट फाइव के जी। थर्ड होता है आपका ब्रेन वन पॉइंट फोर के जी। ये आपके वेट के अकॉर्डिंग लार्जेस्ट organ बता दिए मैंने। First skin, second liver, third brain. ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक नंबर के, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका अकॉर्डिंग टू सरफेस एरिया, अगर आपसे पूछा जाए कि किस ऑर्गन ने कितना एरिया कवर करके रखा है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग पूछा जाए तो आपका लंग्स सबसे लार्जेस्ट organ होता है, ठीक है। जब आप लंग्स को निकाल के रखोगे ना तो उसका सरफेस एरिया Skin के सरफेस एरिया के मुकाबले बहुत ज़्यादा होता है। तो एक लंग का आपका सत्तर मीटर स्क्वायर होता है सरफेस एरिया, ठीक है, दोनों का मिला के आप देख लो वन फोर्टी मीटर स्क्वायर हो जाएगा। इंटेस्टाइन आपकी, उनको अगर आप निकालोगे तो उनका जो ये सरफेस एरिया है वो कितना होगा आपका, थर्टी मीटर स्क्वायर होगा। और जो Skin आपकी उसका देख लो आप, ये आपको ये बात Skin के इंट्रोडक्शन में लिखनी है, ठीक है, कि Skin का सरफेस एरिया कितना होता है आपका वन पॉइंट फाइव से लेके टू मीटर स्क्वायर। ये आपकी, ये आप इसके इंट्रोडक्शन में लिख सकते हो ना, लार्जेस्ट सेंस organ है, लार्जेस्ट organ ऑफ बॉडी है, वेट के अकॉर्डिंग Skin का वेट आपको पता होना चाहिए फोर के जी होता है, और skin is the third largest organ of body according to surface area, और उसका सरफेस एरिया होता है आपका वन पॉइंट फाइव से टू मीटर स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट इसके इंट्रोडक्शन में क्या बात है Skin के बारे में। Skin आपकी बॉडी, आपकी टोटल बॉडी वेट, मान लो आप एक हेल्दी एडल्ट का वेट लेके चलो सेवेंटी के जी, ठीक है, अगर आप सत्तर किलो के इंसान हो उसमें से छः से सात परसेंट टोटल बॉडी वेट का कौन होती है आपकी Skin होती है, ठीक है। तो ये इसकी इंट्रोडक्शन में आपने ऐसे पढ़ना है। उसके बाद है नॉर्मल Skin थिकनेस। Skin की थिकनेस कहाँ से कहाँ तक हो सकती है, तो Skin की जो थिकनेस है वो आपकी ज़ीरो पॉइंट थ्री एम एम से लेके थ्री एम एम तक हो सकती है।
Zero point three M M इसकी सबसे थिनेस्ट है, ठीक है। ये सबसे थिनेस्ट आपकी मिलती है आईलिड्स के ऊपर। आपकी पूरी बॉडी में Skin सबसे थिन कहाँ पे होती है? आईलिड पे। और सबसे थिकेस्ट कहाँ होती है? आपके सोल्स ऑफ फिट पे और पाम ऑफ हैंड पे, ठीक है। ये भी आपके एक एक नंबर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, आपसे पूछा जा सकता है ये भी, ठीक है। यही पूछ सकते हैं आपकी Skin सबसे थिनेस्ट कहाँ है और कितनी थिन है, ये एक एक नंबर के क्वेश्चन बनते हैं आपके। प्लस ये भी six to seven percent of total body weight, ठीक है। ये एनाटॉमी के अकॉर्डिंग तो है इंपॉर्टेंट, पर ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका टॉपिक, ठीक है। इंट्रोडक्शन आपको समझ आई। लार्जेस्ट सेंस ऑर्गन होता है, बॉडी वेट के अकॉर्डिंग सबसे लार्जेस्ट होता है, सरफेस एरिया के अकॉर्डिंग आपका थर्ड नंबर पे ही आता है, और छः से सात परसेंट आपकी टोटल बॉडी वेट का Skin होता है। और इसकी नॉर्मल थिकनेस कितनी होती है, सबसे थिन Skin कहाँ होती है और सबसे थिक Skin कहाँ पे होती है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बारे में जो है वो है इसकी पीएच। किसकी पीएच? ये हम क्या पढ़ रहे हैं, Skin की इंट्रोडक्शन, या आप इसकी Physical characteristics बोल सकते हो। नॉर्मल Skin की पीएच आपकी कितनी होती है? चार पॉइंट पाँच से पाँच पॉइंट पाँच, ठीक है। पीएच स्केल अगर आपने पढ़ा हो तो कितने से कितने तक होता है? जीरो से फोर्टीन तक होता है ना। सात पे आपका क्या होता है? न्यूट्रल। सात से पहले वाली सारी चीज़ें क्या होती हैं आपकी? एसिडिक, और सात से बाद वाली आपकी सारी क्या होती हैं? बेसिक, ठीक है। तो सात से पहले है ये चार पॉइंट पाँच से पाँच पॉइंट पाँच, तो आपकी Skin की पीएच क्या होगी? फेयरली एसिडिक होती है। किसकी वजह से ये एसिडिक होती है? आपकी स्वेट और सीबम, यानी ऑयल और स्वेट की वजह से आपकी जो Skin की पीएच है वो कैसी होती है? एसिडिक। और एसिडिक होती किसकी वजह से ये आपको पता चल गया, होती क्यों है? ताकि यहाँ पे यानी आपकी Skin पे कोई बैक्टीरियाज की ग्रोथ ना हो सके, to prevent the growth of bacteria. इसीलिए आपकी पीएच कैसी होती है Skin की? एसिडिक होती है। किसकी वजह से होती है और क्यों होती है, दोनों रीज़न मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी Skin पे नॉर्मली बैक्टीरिया कौन से पाए जाते हैं, ठीक है। नॉर्मल बैक्टीरिया, बैक्टीरियल फ्लोरा, जैसे आपके इंटेस्टाइन में भी बैक्टीरियाज रहते हैं ना कुछ, जो मतलब वहाँ विटामिन के की सिंथेसिस करते हैं या जो भी जिस भी पर्पज के लिए, ऐसे ही आपकी Skin पे भी रहते हैं नॉर्मल बैक्टीरिया। अब क्योंकि आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म इतने प्रेजेंट हैं, हर जगह प्रेजेंट हैं वो, तो हमारी बॉडी हमारी Skin के ऊपर भी प्रेजेंट होंगे। तो दो तरह के वो होते हैं, पैथोजेनिक और नॉन पैथोजेनिक, ठीक है। पैथोजेनिक बैक्टीरिया वो होंगे जो आपकी बॉडी में डिजीज कोज कर पाएंगे, नॉन पैथोजेनिक क्या होंगे, जो नॉर्मली वहाँ पे रह रहे होंगे वो कोई डिजीज कोज नहीं करेंगे, ठीक है। नॉन पैथोजेनिक का मतलब not disease causing. तो सबसे पहले ये रहता आपका स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, ये आपने पढ़ा होगा माइक्रो में, बैक्टीरियोलॉजी जब आप पढ़ते हो तो सबसे पहले यही बैक्टीरियाज आपको पढ़ने को मिलते हैं, स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, ठीक है। नेक्स्ट आपका कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया, ये आपको पता होगा डिप्थीरिया नाम की बीमारी कोज करता है ये बैक्टीरिया आपका, ठीक है।
सिक्स किलर डिजीज़ में से एक ये बीमारी आती है आपकी छोटे बच्चों को। हम हम जब छोटे होते हैं हमें इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में इसका टीका भी लगाया जाता है, डीपीटी का, अगर आपने पढ़ा हो तो, ठीक है। तो नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया आपके कौन से रहते हैं? स्टेफाइलोकोकस एपिडर्मेटाइटिस, ठीक है, जो आपकी एपिडर्मिस में इन्फ्लामेशन कोज कर सके, वैसे आपके नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया। तो ये कुछ बैक्टीरियल फ्लोरा जो आपकी Skin के ऊपर पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपका स्टडी ऑफ Skin को आप क्या बोलोगे? डर्मेटोलॉजी, ठीक है। जैसे हर किसी वो होती है ना, ब्लड की स्टडी को हिमेटोलॉजी, ठीक है, हार्ट की स्टडी को कार्डियोलॉजी, तो Skin की स्टडी को आप क्या बोलते हो? डर्मेटोलॉजी। डर्मिस जो इसकी लेयर का नाम है ना, उसी के नाम पे इसकी ये साइंस का नाम बन गया डर्मेटोलॉजी। और अगर किसी ने स्पेशलिस्ट यानी किसी ने Skin में ही आगे जाके मास्टर डिग्री कर रखी है तो उसको आप क्या बोलते हो? डर्मेटोलॉजिस्ट, ठीक है। Specialist of skin is called dermatologist. अब तक हमने क्या पढ़ लिया? इंट्रोडक्शन, इसकी physical characteristics. नेक्स्ट जो आपका पॉइंट है Skin के अंदर, that is structure of skin. अब आपकी जो Skin है वो किन किन लेयर से मिलके बनी होती है, ठीक है। Skin के ऊपर आपकी मेनली तीन लेयर्स होती हैं, दो मेन लेयर होती हैं, एक एसोसिएटेड लेयर होती है, ठीक है। मेन लेयर्स कौन सी होती हैं आपकी? एक एपिडर्मिस, ठीक है। एपी का मतलब क्या होता है आपका? अपॉन, अपॉन द डर्मिस, यानी सबसे ऊपर जो लेयर प्रेजेंट होंगे वो क्या होगी आपकी? एपिडर्मिस। एपिडर्मिस के नीचे डर्मिस और डर्मिस के नीचे आपकी हाइपोडर्मिस। हाइपो का मतलब क्या होता है आपका? अंडर होता है ना, नीचे। तो डर्मिस के ऊपर मतलब बीच वाली ये है, डर्मिस के ऊपर एपिडर्मिस, डर्मिस के नीचे हाइपोडर्मिस, ठीक है। ये एसोसिएटेड लेयर होती है, यानी जो इन लेयर्स को क्या करेगी, थोड़ी बहुत हेल्प प्रोवाइड करेगी। एसोसिएशन का मतलब होता है हेल्प प्रोवाइड करना ना। वैसे अगर आपसे पूछा जाए तो स्टडी ऑफ ये मतलब स्ट्रक्चर दो मेन लेयर होती है, एक एसोसिएटेड लेयर होती है। ये सारे आपके एक एक नंबर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। Skin की पीएच क्यों ऐसी होती है, कौन कौन से बैक्टीरिया रहते हैं, या फिर स्टडी ऑफ Skin मतलब इसको क्या बोला जाता है। तो तीन लेयर आपको याद हुई है, डर्मिस याद रख लेना, एक उसके ऊपर लगा देना, एक उसके नीचे, ठीक है। डर्मिस के एपी में यानी इसके ऊपर क्या होगी आपकी एपिडर्मिस, नीचे क्या होगी हाइपोडर्मिस। डर्मिस का दूसरा नाम आपका ट्रू Skin, ठीक है। और हाइपोडर्मिस का दूसरा नाम है आपका सबक्यूटेनियस टिश्यू। आपने यही नाम सुना होगा, हाइपोडर्मिस शायद आज सुना होगा। सबक्यूटेनियस टिश्यू उसको बोलते हैं। जो सबक्यूटेनियस टिश्यू आपकी लेयर है, ये आपकी बनी होती है दो टिश्यू से, एरियोलर टिश्यू और एडिपोज टिश्यू से, ठीक है। इन सारी लेयर को हम डिटेल के अंदर पढ़ेंगे। ओके, इतना समझ आया आपको आपकी Skin की कितनी लेयर्स होती हैं। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है, मैं आपको ये एपिडर्मिस और ये इसके अंदर दिखाती हूँ। देखिए देखो आपको दिख रही है एपिडर्मिस और डर्मिस, दो लेयर आपको दिखाई हुई है। ये इतनी क्या आपकी एपिडर्मिस और ये क्या आपकी डर्मिस, ठीक है। इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। एपिडर्मिस के बारे में आप क्या बताओगे? Outermost superficial layer of skin, ये आपका एक नंबर का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है। कॉम्पिटिटिव में आपसे यही पूछ लिया जाता है आपकी Skin की सबसे सुपरफिशियल लेयर कौन सी होती है, तो वो कौन सी होती है आपकी एपिडर्मिस होती है, ठीक है। और ये एपिडर्मिस लेयर आपकी किस किस चीज़ से मिलके बनी होती है आपकी, ये made up of stratified keratinized squamous epithelium tissue, ठीक है। आपने अगर टिश्यूज़ का टॉपिक पढ़ा है तो उसके अंदर आपने टिश्यू पढ़े होंगे, चार तरह के होते हैं आपके, पढ़े हैं, epithelium tissue, connective tissue, epithelium tissue, connective tissue, muscular tissue और नर्वस टिश्यू, ठीक है। नर्वस में तो आपको पता ही है न्यूरॉन्स आती हैं, मस्कुलर में मसल्स आती हैं, कनेक्टिव में आपका ब्लड, बोन, लिम्फ, ये सारी चीज़ें आती हैं। एपिथेलियम टिश्यू बच गया आपके ऑर्गन्स, आपके मान लो कोई भी ऑर्गन है आपकी बॉडी में, जितने भी ऑर्गन हैं उनकी आउटर कवरिंग और इनर कवरिंग आपके एपिथेलियल टिश्यू नहीं बनाई होती है। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा है कि एपिडर्मिस किससे बनी होती है आपकी। अब Skin तो आपकी सबसे सुपरफिशियल लेयर है ना, तो ये तो आपकी किससे बनी होगी, आपके एपिथेलियम टिश्यू से ही बनी होगी। तो स्ट्रेटिफाइड का मतलब होता है मल्टीपल, ठीक है, यानी मल्टीपल लेयर से मिलके बनी होती है आपकी क्या, एपिडर्मिस। स्ट्रेटिफाइड का मतलब याद रखोगे आप मल्टीपल या मैनी, ठीक है। मल्टीपल क्रेटिनाइज्ड आपने सुना होगा, आपके बालों में, आपके नेल्स में क्रेटिन नाम का टिश्यू होता है, प्रो-, प्रोटीन होता है, क्रेटिन नाम का प्रोटीन होता है। तो ये मल्टीपल लेयर से बनी हुई विद प्रोटीन, कौन सा प्रोटीन, क्रेटिन, ठीक है, स्क्वेमस शेल की शेप में एपिथेलियम टिश्यू से बनी हुई आपकी लेयर होती है, कौन सी, एपिडर्मिस। समझ आया आपको? या फिर आप लिख सकते हो केरेटिनोसाइट्स। साइट मतलब सेल, केरेटिन मतलब केरेटिन प्रोटीन, केरेटिन प्रोटीन से बनी हुई, मतलब ऐसी सेल्स जो क्रेटिन प्रोड्यूस करती हैं, उन सेल से बनी हुई लेयर आपकी क्या होती है, एपिडर्मिस। समझ आया आपको? मल्टीपल लेयर्स में होती है आपकी एपिडर्मिस, क्रेटिन नाम के प्रोटीन से भरी हुई प्रॉपरली, और स्क्वेमस एपिथेलियम टिश्यू से बनी हुई लेयर है आपकी एपिडर्मिस, ठीक है। नेक्स्ट इसके बारे में जो है वो क्या है, there are no blood vessels और nerve supply in the epidermis. आपको ये जान के बहुत हैरानी होगी, आपकी इस आउटर कवरिंग, इस एपिथेलियम लेयर के अंदर किसी तरह की कोई ब्लड सप्लाई या नर्व सप्लाई प्रेजेंट नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पे कोई आर्टरी वेन नहीं आती आपकी, there are no blood vessels और नो नर्व वेसल्स, ठीक है। कोई नर्व नहीं आती यहाँ पे, कोई ब्लड वेसल नहीं आती। फिर इसको कहाँ से ब्लड मिलता है आपका, इसके नीचे जो लेयर है ना डर्मिस, वहां से इसको ब्लड मिलता है, ठीक है।
घबराने की बात नहीं है, ब्लड मिलता है इसको, ठीक है। But its deeper layer are bathe in the interstitial fluid from the dermis. बताया था ना मैंने, इसके नीचे वाली लेयर से मिलता है डर्मिस से ब्लड। तो इसकी जो डीप लेयर, आपकी एपिडर्मिस ऐसा नहीं है कि एक ही लेयर से बनी है, यहीं से हमने पढ़ लिया कि मल्टीपल लेयर से बनी होती है, तो इसकी भी पाँच लेयर्स होती हैं आगे। तो जो इसकी सबसे डीप वाली लेयर होगी ना, वो कहाँ पे नहा रही होगी, आपकी बात कर रही होगी आपके इंटरस्टिशियल फ्लूइड के अंदर। इंटरस्टिशियल फ्लूइड क्या होता है आपका? सेल्स के बीच के फ्लूइड को इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोलते हैं, ठीक है, या फिर टिश्यू फ्लूइड बोल लो आप। देखो ये सेल्स हैं, इनके बीच में स्पेस तो होता है, इनके बीच जो फ्लूइड होगा वहाँ पे, ठीक है, उसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो जो आपकी एपिडर्मिस है उसकी डीप लेयर बात कर रही होंगी इंटरस्टिशियल फ्लूइड के अंदर, ठीक है, और वो फ्लूइड कहाँ से आ रहा होगा आपका? डर्मिस लेयर से। और वही फ्लूइड क्या प्रोवाइड करेगा एपिडर्मिस को? ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट, और वह क्या वो और क्या करेगा, लेके भी जाएगा, ठीक है, ड्रेन्स अवे एज लिम्फ। वो जो आपके पास ये फ्लूइड, ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट वगैरह आए हैं ना, ये वापस जाएँगे आपके लिम्फ। हमने लिम्फ पढ़ लिया है ना, तो आपको पता होगा लिम्फ यहाँ क्यों है प्रेजेंट बीच में, ठीक है। आगे आपका epidermis is divided in the several layer of cells in the epidermis, ठीक है। आपकी जो एपिडर्मिस है वो क्या है आपकी strata word, several layers, multiple layer मैंने अभी ऊपर आपको बताया था। तो आपकी जो एपिडर्मिस है वो डिवाइडेड है बहुत सारी लेयर्स के अंदर। मैंने अभी आपको बताया था कि एपिडर्मिस की पाँच लेयर्स होती हैं, ठीक है। ये पाँच लेयर्स के नाम हम यहाँ देख रहे हैं, बाहर से अंदर की तरफ, ठीक है। यहाँ से शुरू कर रहे हैं, नीचे नीचे जो जाएगी डर्मिस के पास, आउटर टू डीप पढ़ेंगे हम इनको। सबसे फर्स्ट है आपकी स्ट्रेटम कॉर्नियम। स्ट्रेटम वर्ड लगाया यहाँ पे मल्टीपल, आपकी ये जो कॉर्नियम है इसमें भी क्या होंगे आपकी मल्टीपल लेयर्स ऑफ सेल्स होंगी, ठीक है। तो स्ट्रेटम वर्ड यहाँ इसलिए लगा है। स्ट्रेटम कॉर्नियम ये इन पाँचों में सबसे थिकेस्ट लेयर होती है, ठीक है। स्ट्रेटम लुस, क्योंकि ये सबसे बाहर होती है। देखो यहाँ पे जो ये लेयर है ये क्या है, स्ट्रेटम कॉर्नियम ही है ना, सबसे बाहर वाली लेयर, तो इसीलिए क्या आपकी थिकेस्ट लेयर होती है। सेकंड है स्ट्रेटम लूसिडम, थर्ड है स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम, फोर्थ है आपकी स्ट्रेटम स्पाइनोसम, फिफ्थ है आपकी स्ट्रेटम बेसिले या फिर जर्मिनेटिव लेयर, ठीक है। इनको याद करने के लिए आप एक ट्रिक याद कर लेना, come let's go sun burn, ठीक है, ये याद कर लेना, आपको ये पाँचों लेयर याद हो जाएँगी। आओ चलो सूरज को जलने दो, ठीक है, come let's go sun burn. C से कॉर्नियम, देखो मुझे याद है ये, सॉरी, सी से कॉर्नियम, एल से लूसिडम, जी से ग्रेनुलोसम, एस से स्पाइनोसम, बी से बेसिले, ठीक है। और स्ट्रेटम वर्ड क्यों लगा है? मल्टीपल के लिए, many layers, several layers of corneum, ठीक है। कॉर्नियम लेयर के अंदर जो भी सेल्स होंगे ना वो काफी सारी लेयर्स में अरेंज्ड होंगी, तो stratum word used for several layer, और ये इनके नाम है। तो आपकी एपिडर्मिस ये हम कहाँ से कहाँ पढ़ रहे हैं? आउटर टू डीप, ठीक है, बाहर से अंदर की तरफ जा रहे हैं। और अगर आपको अंदर से पढ़ना हो यानी डर्मिस के बाद से ही पढ़नी शुरू करनी हो तो ये आएगी ना सबसे तो आप लिख सकते हो ये सबसे इनर लेयर होती है, ये सबसे आउटर लेयर होती है। अब अगर आपसे ऑप्शन में देके पूछा जाए ना एक नंबर में क्वेश्चन कि outer most layer of your skin, और ऑप्शन में आपका एपिडर्मिस हो, डर्मिस हो, ठीक है, और थर्ड आपका स्ट्रेटम कॉर्नियम हो, और फिफ्थ तो आपका ये हाइपोडर्मिस फोर्थ, तो आपको कॉर्नियम पे लगाना है, ठीक है, एपिडर्मिस की भी कॉर्नियम होती है आपकी सबसे आउटर लेयर। तो ये एक एक नंबर के आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आगे। तो आगे हम इन लेयर्स को डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। I hope आपको ये सब समझ आया होगा। Thank you guys.